कर रहे हैं काफी दिनों बाद व्लॉग शूट कर रहे हैं तो काफी दिन भी होगा 200 शुक्राइबर आप लोग ने करवा दिया उसके लिए बहुत बड़ शुक्रिया आप सभी लोग का बागी चलो व्लॉग फड़ाफट से स्टार्ट करता है और जो भी चैनल में फड़ाफ तो चलो फड़ाफट से आज मम्मी की बालकनी का टूर देने वाले स्पेशली तो वीडियो थोड़ी छोटी भी हो सकते लंबी भी हो सकते कुछ नहीं पता तो चलो फड़ाफट से बालकनी टूर्ट स्टार्ट करते हैं तो यह आपको पूरा यह पैमल दिख रहा है नहीं से नीचे तर तो यह पूजा रूम है बालकनी में ही बनाया हुआ है क्योंकि कुछ दिशा विशा बिल्कुल परफेक्ट ही ममी ने कहा तो यहीं पर हमने से पूजा रूम में कर्वर्ट कर दया नहीं तो जैसे यह जो है यह बैड्रूम से एक दरवाजा बागी वहां से भी तो बेसे के लिए आपको यह फ्लावर दिख रहे होंगे तो अब इन में देखो कलिया आ रही है यह देखो यह है इसमें भी आ रही है यह फ्लावर जासारे इसमें आ रही है देखो यह कुछ इस तरीके से खिलेंगे यह देखो तो यह काफी ज्यादा प्यारे दिख रहे ह बाकि ये देखो कितने सारे हैं इसमें कलिया ये परपल ऐसा कुछ कलर कार है ये देखो तो ये भी है ये पता नहीं कौन से प्लांट से मुझे कुछ आइडिया नहीं है ये सारा पूरा आपका इनमें भी कलिया नहीं है आएंगे तो फिर दिखाएंगे आपको इंस्ट्राग को एक फ्लार्ड यह है यह तुमनी तुलसी जी मलब यह पूजा का हो गया यह भूले बाब अपने ठीक है बाकि आपको सबसे बड़ी है फ्लार्ड दिखाता हूं जो कि मुझे काफी दादब पसंद है वह यह वाला वह बेसिकली नाम नहीं पता लेकिन पसंद है फिर एक यह भी है इसका यह के आ रही है यह आप देखो यह तुलसी जी का पौद है यह शायद से मेरा को पता नहीं कायक अगल है किसी चीज़ का तो यह पौद है यह भी है बाकि फिर आपन का आ जाता है यह मलब एक ममी ने पूरा इतना बड़ा कुछ ऐसा सा तो नीचे से स्टार्ट करते हैं तो बेसिकली इसके अंद्री कोई प्लांट है जो कि एकदब लोटस जैसा खिलता है यह आपकी लेमन ग्रास है जो कि कटीं हुई अभी आया ता माली उसी ने कटिंग वर्टिंग करी है यह स्नेक प्लांट है यह वाला नहीं पता है यह भी स्नेक प्लांटी है ठीक है यह किसी की रूट है जो कि दोनों गमला में सेम गमले उनमें लगाई हुई है यह भी क्रासुलाई है आपका और एक यह बेल का कोई पेड़ है तो काफी जादा बड़ी है अगर आपको नाम पता है तो बताना यह इसकी स्पेशल लेटी यह मला फ्लावर स्वावर्स कुछ नहीं होते है तो अभी जैसे थोड़ी बहुत गर्मी आएंगी ना तो यह देखो स्टार्ट हो यह यहां पे देखो इसकी जो लीज सेना यह राइड हो जाती है तो काफी जादा बड़ी है लगते मलब पूरा स्टेंड का वाट यह थी है बाकी जो अपने यह वाला एडिया है तो यहां पे अपने मम्मी ने फुल एकदम हैंगिंग पॉट्स लगा हूँ है तो यह वाला देखो मलब यह इसकी बेल काई सई आरियल नीचे तक तो यह सब हैं यह भी कुछ कोई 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 प्लांट्स ल आपको यह जो दिखर है न यह चीज यह एक्चुली में है क्या यह आपका क्या कहते है वह है बंबू जो होता है न उसका मलब यह पेड़ी का वह लेलो टन टैनी टाइप उसको काट के हमने इसको पेंट वेंट करके बढ़िया है इसमें पूरे में स्नेक प्लांट्स तो है लेकिन बैटने के वे तो जुगाड पानी होने चीए ना जूले में तो एक ही बंदा बैटने के बना रखी है तो दिखाते हैं आपको जुगाड एक तो नौरमल ही मुड़ा है बाकि दूसरी है चीज है को आपको बताऊं का मैं और आप लोग ने उसका व्लोग में एक लिए बैटने का होगा बाकी जो यह ब्यूवल है यह बाकी चीड का पेड़ होता है ना चंबा गयते तो वहां से कटिंग हो रखे तीमा पेड़ होगी तो यह चीड का जो पेड़ है उसको हम लेके आयते तो इसको बड़ी अगर बैटने की बहुत सई जुगाड है अब इनको देखो इसमें देखना वाइट लाइन कैसे आ रही है यह थोड़ा डार्क परपल टाइप आफ में हो जाएगा यह देखो तो काफी बड़ीया बड़ीया लगा रखें मम्मी ने यह तो है तो मम्मी को कुछ जादा ही शौक है और यह आपको पता ही है मनी प्लांट सब को ही पता हो सब्सक्राइब को जाएगा बाकि यह भी है एक किसी चीज का है इस वाली साइट पर आपको पूरा दिख रहे होंगे यह देखो इसने प्लांट काफी ज़्यादा लगा हूँ है यह आपका अभी है रिसेंट्ली आया है और एक यह भी है तो यह भी है तो पॉर्टल भी प्लांट यह भी है जो कि बहुत ज़्यादा ही पसंद आता है और यह मेरा जहां पर हम बैठके बड़ी आवाई व्लॉगिंग कर रहे है तो चलो और अब आपको दिखाते हैं यह ब्रह्म कमल तो देखा ही होगा अपने ब्रह्म कमल भी लगाया हुआ है इसका व्लॉग भी एक और एंज हो रहा है तब यह और आएंगे देखो कलिया हैं काफी जादा है इसमें तो अब यह भी बहरेगा फुल और यह अपना आपका नल है पानी बानी डालने का वेवस्ता पूरी बार कि यह देखो यादे आपको वह लाइतम लो चीड़ के पेड़ मेंसे जो यह फ बाकी जूला भी काफी बढ़िया ममी ने बना दिया है तो दिखाते हैं हमको सीधा जूला तो यह देखो इस पर भी सुरी यह थोड़ा में बैड़िया ता भी इसलिए वह असा हो गया कोई नहीं बाकी यह जूला भी मस्त कर रहुए ममी ने बाकी मुझे यह वाला तो बस भाई यह है अपनी छोड़ी से वालकनी क्योंकि ममी ने काफी बढ़िया तरीके से बनाई हुई है तो चलो गई आज की स्वाल व्लॉग में बस अगर आपको यह व्लॉग पसंद आयो तो अभी जाके लाइक करना मुझे पता है काफी जाज़त चोटा था और इंस् तो चलो आज की स्वाल व्लॉग में बस इतना है मिलते है अपसे की व्लॉग में